नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। मेरे पास ना ये कुछ लकड़ी के डिब्बे रखे हुए थे। मैंने कभी कोई फर्नीचर बनवाया था तो उसके ना ये बॉक्सेस बच गए थे, तो सोचा क्यों ना इससे किचन के लिए एक अच्छा सा organizer बना लेती हूँ, मुझे ज़रूरत भी थी। और एक डिब्बा जो बचा हुआ है इसको मैं बाद में यूज़ करूँगी, कोई अच्छा सा diy बनाऊँगी तो आप लोगों के साथ उसे भी शेयर करूँगी। ये छोटी सिरेमिक tiles हैं, ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन लगा मेरे को। अभी आप आगे देखेंगे तो कि मैंने इसका क्या किया है। तो कुछ नया करें ना तो बहुत अच्छा लगता है। और जैसे हमारे पास ना लकड़ी की बीडिंग होती है, उसी तरह की ना सिरेमिक की बीडिंग आती हैं। छोटे वाले के साइज़ से मैं कट करूँगी, मुझको जितनी भी ज़रूरत है उसको मैं काट लूँगी। क्योंकि ऐसा diy ना मैं पहली बार बना रही हूँ तो थोड़ा सा डर भी लग रहा था कि कहीं उंगली ना कट जाए और ये कहीं गलत ना कट जाए, लेकिन जब मैंने इसको काटा तो ये आसानी से कट गया। कोई भी diy बनाने से पहले ना जो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो उस diy में हमें यूज़ करनी है, पहले ही उस काम को करके हमें रख लेना चाहिए। जैसे ये मेरे को बीडिंग को काटना था तो मैंने इसको पहले ही काट के रख लिया है। आप भी सोच रहे होंगे कि सिरेमिक टाइल से आखिर क्या बन सकता है, तो मैं ना एक एक टाइल को इस तरीके से इस पे ना लगाया, लगाना चाह रही हूँ और बीच में ये गोल्डन वाली बीडिंग है, इस तरीके से मेरे को लगानी है। तो एक टाइल और एक बीडिंग, एक टाइल और एक बीडिंग, इस तरीके से मेरे को इस बॉक्स पे इसे लगाना है। और मैं कुछ आपको रफली आइडिया दे देती हूँ, मैं ना इस तरीके से इसको बनाना चाह रही हूँ। और मेरे सामने एक बहुत ही बड़ा इशू था कि इसको मैं चिपकाऊँ कैसे, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ों को तो हम ग्लू से चिपका लेते हैं, टाइल को वुड पे चिपकाने के लिए मेरे को समझ में नहीं आ रहा था मैं कैसे क्या यूज़ करूँ कि ये चिपक जाए। तो फिर मैं मार्केट गई, मैंने उनको बताया भैया को कि मेरे को ना लकड़ी के ऊपर टाइल चिपकाना है, तो वो खुद सोच में पड़ गए कि ये कौन सा diy या क्या बनाने वाली है जो लकड़ी पे टाइल चिपकाना है इनको। तो वो बोले कि ये तो हमने पहली बार ऐसा कस्टमर देखा है जो टाइल लकड़ी पे चिपकाना चाह रहा है। लेकिन उन्होंने मुझको एक ऑप्शन बताया, वो बोले कि आप ना एरेलाइट यूज़ करके देखिए, क्या पता इससे आपका काम आसान हो जाए। कि वो बोले कि हम इसकी श्योरिटी नहीं लेते हैं कि टाइल जो है लकड़ी पे चिपक जाएगा, लेकिन आप इसको यूज़ करके देख सकते हो। मैं ये लेकर आई हूँ, इसमें दो ट्यूब है, दोनों को आपस में मिक्स करना है। एक पैकेट ये सिक्सटी रुपीज़ का मेरे को पड़ा, मैं दो लेकर आई हूँ। तो अब देखते हैं, ट्राई मैंने इसको करा कि चलिए देखें कि टाइल जो है लकड़ी पे चिपक जाएगा। तो आप भी आगे देखिएगा कि वो चिपका या नहीं चिपका। मैंने ना डायरेक्ट लकड़ी के ऊपर दोनों ट्यूब को यूज़ करा, एक एक करके। पहले मैंने वाइट वाली ट्यूब यूज़ करी, फिर ब्लू वाली ट्यूब यूज़ करी। पहले सोचा था कि इसको एक अलग से पेस्ट बना लेती हूँ फिर इस पे अप्लाई करूँगी, लेकिन मैंने डायरेक्ट दोनों को इसी पे अप्लाई कर दिया। और उसके बाद ना एक ब्रश की हेल्प से सारे जो ये मिक्सचर है इसको सब में मैंने अच्छी तरीके से स्प्रेड कर दिया। और दिमाग में एक डाउट तो चल ही रहा था कि इतनी मेहनत के बाद भी अगर रिज़ल्ट नहीं मिला तो क्या होगा, लेकिन बस हम हर चीज़ को अगर जब तक करके नहीं देखेंगे तो हमको पता कैसे चलेगा कि ये चीज़ हमारे लिए सही है या कुछ अच्छा बन जाएगा। लेकिन मैंने इसको आज एक्सपेरिमेंट को मुझे करना था तो मैंने इसलिए आज बिल्कुल सोचा कि मुझे आज ये काम को पूरा ख़त्म करना ही है। तो इस तरीके से ना सब पे मैंने पूरी जो एक पोर्शन है इस पे इस मिक्सचर को ना अच्छी तरीके से फैला दिया। उसके बाद जो ये छोटे वाले टाइल हैं ये मैंने इस पे फिक्स करे, थोड़ा सा ना इसको मैंने प्रेस कर दिया ताकि जितना भी ये जो सॉल्यूशन है इसके ऊपर अच्छी तरीके से चिपक जाए। और ये गोल्डन वाली बीडिंग भी इसी तरीके से मैं इस पे लगाती जाऊंगी। थोड़ा सा जो साइड में जो इसका पोर्शन है इस पे भी इस सॉल्यूशन को मैंने लगा दिया ताकि जितना भी अच्छी तरीके से ये चिपक जाए, कहीं से भी ना टायल मतलब कि गिरे नहीं, क्योंकि अभी तो मेरे मन में डाउट ही है कि ये इस पे चिपकेगा या नहीं। तो इस तरीके से मैंने जितने भी टायल हैं इस तरह यहाँ पर चिपका दिए हैं। ऐसे ही मैं दूसरी तरफ भी चिपकाऊंगी। और थोड़ा सा इसको सपोर्ट देने के लिए ना ये आपका जो डबल टेप होता है उसको मैं इस पे ना लगाती जाऊंगी, जिससे ये बिल्कुल अच्छी तरीके से इस पे चिपक जाएगा। अगर ये वाला DIY सक्सेसफुल रहा तो ये बहुत ही बढ़िया DIY बनेगा। अब देखते हैं, ये मेरे लिए एक चैलेंज बन बन गया है आज तो। इसको मुझे करना है और मैंने ठाना हुआ है। इस तरीके से देखो ये पूरा इस यहाँ पर मैंने इसे चिपका दिया है। ऐसे ही मैं दूसरी तरफ भी इसको चिपकाऊंगी। तो टाइल ना चिपक गई हैं और यहाँ पर अब साइड में भी मैंने टाइल को लगा दिया है और अच्छी तरीके से ना पेपर टेप से मैंने हर तरफ से बिल्कुल इसको सेफ कर दिया है। इसको 12 घंटे के लिए रखना बहुत ज़रूरी है सूखने के लिए। देखेंगे इसको फिर कि इसका रिज़ल्ट क्या रहता है। मन में ना मेरे एक डाउट तो अभी भी है कि टाइल इस पे अच्छी तरीके से चिपके हैं या नहीं चिपके हैं, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में ये छूट जाए। तो अब देखो बिल्कुल भी कहीं से भी कोई भी टाइल ना खिसक नहीं रही है, अच्छी तरीके से ये फिक्स हो गया है, हिलाने पे भी ये नहीं हट रही हैं और ये काफ़ी हैवी organizer बनके तैयार भी हो गया। अब मैंने इसके अंदर कर दिया है काले रंग का पेंट। सोच रही थी कि मैं ना पहले इसमें ब्राउन कलर का पेंट कर दूं, लेकिन मेरे पास जो अवेलेबल था मैंने वही कलर इस पर कर दिया।
गोल्डन कलर की डोरियाँ हैं, इससे मैं ना चोटी बनाऊंगी। जैसे चोटी होती है उस तरीके से एक लंबी सी चोटी बनानी है। इसको मेरे को बॉक्स की जो एजेस हैं उस पर लगाना है, क्योंकि जो गोल्डन बीडिंग थी वो ख़त्म हो गई थी, ऑप्शन कोई और नहीं मिल रहा था। ग्लू गन की हेल्प से दोनों तरफ ना मैं इस चोटी को चिपका दूंगी और बाद में अब इसकी मैं करूंगी फिनिशिंग। किसी भी चीज़ की फिनिशिंग करना बहुत ज़रूरी होता है एक अच्छे लुक के लिए। और यहाँ पर ना देखो हमारे पास जो ये एक्रेलिक कलर्स होते हैं, इसके जो ढक्कन होते हैं ये भी बहुत यूज़फुल होते हैं। मेरे को इसके नीचे बॉक्स के नीचे जो है ना स्टैंड लगाने थे, तो इनको मैंने पेंट करके रख लिया है और ये बॉक्स के नीचे अच्छी तरीके से इसको चिपका दूंगी। किचन में हमें कभी भी कोई भी चीज़ लगानी हो या रखनी हो, स्टैंड का होना बहुत ज़रूरी होता है चीज़ों को खिसकाने के लिए। सफाई में बहुत आसानी हो जाती है इससे। कुछ ये ना इस तरीके से लग रहा है। अभी इसके नीचे कोई भी पेंट नहीं करा है, मैं इसके नीचे बाद में कोई प्राइमर वगैरह कर दूंगी। और फाइनल अगर आपको इसका लुक दिखाऊं तो ये इस तरीके से अंदर से दिख रहा है। इसके अंदर अब सामान रखने के बाद ये कैसा लगता है आप बताइएगा।
I hope आप लोगों को ये diy ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करिएगा। आने वाले वीडियोस में बहुत सारे नए नए DIYs आप लोगों के लिए मैं लेकर आऊँगी। तब तक के लिए bye bye and take care.